के महान व्यंग्यकार harishankar parsai जी द्वारा रचित व्यंग्य रचना Dakshin Africa me prakash में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए सुनते हैं Dakshin Africa me prakash. Dakshin Africa में लंबे संघर्ष के बाद आखिर रंगभेद और अलगाववाद खत्म हुए। चुनाव हुए जिसमें काले और गोरों ने भाग लिया। Dakshin Africa में सबसे लंबी कैद भोगने वाले नेल्सन मंडेला राष्ट्रपति हुए और उनके मंत्रिमंडल में एक से अधिक जातियों के मंत्री शामिल किए गए। यह भी एक दिलचस्प बात है कि जो गोरे शासक मंडेला को जेल में रखे थे वे ही इस कैदी के मार्फत मंत्री बने हैं। सरकार में यहूदी भी हैं, भारतीय भी। इसके पहले रोडेशिया स्वतंत्र हुआ था और वहाँ के अधिकांश अंग्रेज वहीं बस गए और अपनी राजनीतिक पार्टी बना ली। यह बहुत अच्छी बात है कि कल के दुश्मन सब कुछ भूलकर सहयोग कर रहे हैं। कल के गोरे अत्याचारी शासक अब काले राष्ट्रपति के शासन में हैं। मनुष्य जाति एक है जिसमें रंग के, नस्ल के और जाति के भेद हैं, पर मूलतः सब एक हैं। अफ्रीका को यूरोप ने अंग्रेज द डार्क कॉन्टिनेंट यानी अंधेरा महाद्वीप कहते थे। गोरे सिर्फ अपने को सभ्य मानते थे। जब वे साम्राज्य स्थापित करने निकले तो उन्होंने इसे एक तरह का मिशन कहा। तर्क यह है कि हम सभ्य हैं और वे असभ्य हैं, इसलिए हमारा कर्तव्य है कि हम उन्हें सभ्य बनाएं। यह सभ्य बनाना एक ढोंग था, उस भूमि पर कब्जा करना था। प्रसिद्ध अफ्रीकी राष्ट्रीय नेता जोमो केन्याटा ने कहा है कि गोरे पादरी हमें सभ्य बनाने भेजे गए। हमारे लोगों से उन्होंने कहा कि हम तुम्हें धर्म सिखाएंगे। उस समय बाइबल उनके हाथ में थी और ज़मीन हमारे हाथ में। उन्होंने हमसे आंखें बंद कर प्रार्थना करवाई। प्रार्थना के बाद आंखें खोली तो देखा कि बाइबल हमारे हाथ में है और ज़मीन उनके हाथ में। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने अपना नाटक अ मैन ऑफ डेस्टिनी में अंग्रेज़ साम्राज्यवादियों के बारे में कहलवाया है। अंग्रेज़ जब कोई भूमि अपना माल बेचने के लिए चाहते हैं तो पहले वे पादरी भेजते हैं। पादरियों से मूल निवासियों का झगड़ा हो जाता है और कुछ पादरी मर जाते हैं। तब अंग्रेज फौज से भरे जहाज भेजे जाते हैं। वहाँ के लोगों को वे परास्त करते हैं और ईसा मसीह की प्रतिष्ठा की रक्षा के बदले में उस भूमि पर कब्जा करके राज करने लगते हैं। उन्नीसवीं सदी के अंत में Mahatma Gandhi ने भारतीयों के प्रति बढ़ते जाने वाले भेदभाव के खिलाफ अहिंसक संघर्ष शुरू किया था। जो कार्ड जारी किया गया था उसे उन्होंने सार्वजनिक रूप से जला दिया। उस पर पुलिस ने लाठी चलाई और वे घायल हो गए। भारतीयों को तब कुली कहते थे। एक कोच में गांधी जी बैठे थे। सवारियों में एक अंग्रेज को सिगरेट पीना था। उसने गांधी से कहा, ऐ कुली, हट जा वहाँ से, वहाँ मैं बैठूंगा। गांधी जी ने कहा, मैं नहीं हटूंगा। अंग्रेज उन्हें पीटने लगा, पर गांधी जी वहीं बैठे रहे। यह सत्याग्रह था। भारत से अंग्रेज मजदूर ले जाते थे। उन मजदूरों को गिरमिटा कहते थे। वे उन्हें जहाज में भर भर कर अफ्रीका ले जाते थे और वहाँ गुलामों की तरह काम कराते थे। उनके दुखों और संघर्ष को लेकर शायद चकबस्त ने लिखा है, कहाँ है कौम के हर दर्द, कौम के हमसास, हवा के साथ आती है बहती हुई आवाज़, वतन से दूर हैं हम पर निगाह कर लेना, इधर भी आग लगी है ज़रा खबर लेना। यह अफ्रीका के भारतीयों की पुकार अपने भारतवासी भाइयों से है। अफ्रीकी मूल निवासी कालों का संघर्ष बहुत था। वहाँ की गोरी सरकार बहुत दमन करती रही। नेल्सन मंडेला सत्ताईस साल जेल में रहे। उनकी पत्नी विनी मंडेला भी जेल में रहीं। उसने एक पुस्तक लिखी है, आउट ऑफ my heart. उसमें उनकी पार्टी के संघर्ष के विषय में तो लिखा ही है, मंडेला परिवार के संबंध में भी लिखा है। संघर्ष में कितने व्यस्त रहते थे ये लोग, एक वाक्य उसमें लिखा है, हम एक साथ एक दूसरे के बिना रहते थे, यानी अपने अपने काम पर निकल जाते थे, साथ कभी कभी होता था। विनी मंडेला भी संघर्ष करती रही। उसे मंडेला के जेल से निकलने के बाद उसकी पार्टी से निकाल दिया। उस पर कुछ आरोप लगाए गए, कुछ आरोप चरित्र संबंधी भी थे। एक आरोप यह कि उसने हत्या कराई। विनी मंडेला ने युवा लोगों को लेकर एक संगठन बना लिया था जिसका नाम था मंडेला फुटबॉल टीम। यह टीम फुटबॉल तो नहीं खेलती थी, विनी के कहने पर उपद्रव करती थी। वह पदस्थापना के उत्सव में ठाठ से शामिल हुई। नेल्सन मंडेला से उसका तलाक नहीं हुआ है, बल्कि वे अलग-अलग हो गए। विश्व जनमत अफ्रीकियों की स्वाधीनता के पक्ष में रहा है। नेल्सन मंडेला ने पदग्रहण समारोह में Mahatma Gandhi और जवाहरलाल नेहरू का आदरपूर्वक नाम लिया। राष्ट्र संघ में अनेक प्रस्ताव आए। गोरी सरकार पर Dakshin Africa से संबंध तोड़ लेने की सरकारों से अपील की गई। कई सरकारों ने इस देश से संबंध तोड़ लिए। भारत शुरू से ही अफ्रीकियों के स्वाधीनता के अधिकार का समर्थन करता रहा है। ब्रिटेन का वह उपनिवेश ही था, पर अमेरिका ने उससे संबंध नहीं तोड़े। उसने एक शब्द उपयोग करके कहा कि हमारा Dakshin Africa से कंस्ट्रक्टिव एंगेजमेंट है। स्पष्ट शब्दों में कहा जाता है कि हमारा उससे राजनीतिक आर्थिक संबंध है, जिसे हम नए शब्द दे रहे हैं। Mahatma Gandhi भी विचित्र थे। जब वे अफ्रीका में थे तब जनरल शम्स गोरे शासन का प्रधान था। गांधी जी उससे लड़ते थे रंग भेद के खिलाफ, पर बोर युद्ध के समय उन्होंने जनरल शम्स से सहयोग किया। इस सहयोग को ही गांधी जी मित्रता कहते रहे। उन पर बाद में आरोप भी लगे कि उन्होंने अंग्रेजी फौज में सिपाही भर्ती कराए। दिलचस्प किस्सा विजय लक्ष्मी पंडित ने आत्मकथा में लिखा था, राष्ट्र संघ में गोरी सरकार के खिलाफ प्रस्ताव आने वाला था। भारतीय प्रतिनिधिमंडल की नेता विजय लक्ष्मी पंडित थीं। तब भी बहुत बूढ़े हो गए जनरल शम्स सत्ता में थे और वे भी राष्ट्र संघ में आने वाले थे। विजय लक्ष्मी ने लिखा है कि गांधी जी ने मुझे बुलाया और कहा, बेटी जनरल शम्स मेरे दोस्त हैं, तुम उनके दिल को बहुत चोट मत पहुंचाना। विचित्र बात है कि विजय लक्ष्मी तो गोरी सरकार पर चोट करने भेजी ही जा रही थीं भारत की ओर से। विजय लक्ष्मी ने आगे लिखा है कि मैंने बहुत ज़ोरदार भाषण दिया, जिसमें जनरल शम्स ने के खिलाफ भी काफ़ी सख्त बोला। मीटिंग समाप्त होने पर मैं जनरल शम्स से बचती रही, पर एक कोने में उन्होंने मुझे पकड़ ही लिया। उन्होंने मुझसे कहा, बेटी तुम्हारी विजय हुई, मैं हार गया, पर तुम्हारी जीत की खुशी बहुत थोड़े समय की है। अब मैं आगामी चुनाव में हार जाऊंगा। दूसरी कट्टरपंथी सरकार आएगी और वह अधिक कठोर कानून करेगी, अपार्थाइड्स। इसका मतलब है बिल्कुल अलगाव गोरे और काले में। Mahatma Gandhi ने कहा था कि भारत की आज़ादी अधूरी होगी जब तक दुनिया में कोई भी लोग गुलाम होंगे। हमें खुशी है, हम नेल्सन मंडेला समेत सारे दक्षिण अफ्रीकियों को बधाई देते हैं।